नमस्ते dear friends and welcome to civil services dream. और इस वीडियो में आज हम लोग देखेंगे भारतीय राजव्यवस्था यानी इंडियन पॉलिटी के upsc में पिछले वर्षों में पूछे गए क्वेश्चंस को। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं जल्दी से। पहला क्वेश्चन है, पंचायती राज व्यवस्था का मूल उद्देश्य क्या सुनिश्चित करना है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है पंचायती राज व्यवस्था। मैंने शुरू में ही आपको कुछ टॉपिक्स बताए थे जिनसे क्वेश्चन जरूर जरूर पूछे जाते हैं, तो पंचायती राज व्यवस्था पढ़ लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, मौका मिले तो नोट भी करते चलना। ठीक है, तो मूल उद्देश्य क्या सुनिश्चित करना है। ठीक है, पंचायती राज व्यवस्था लाने से क्या सुनिश्चित करना है? विकास में जन भागीदारी, राजनीतिक जवाबदेही, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण और वित्तीय संग्रहण। तो इनमें से कौन-कौन से सही हैं वो बताना है। ठीक है, अब देखिए ये तो आपने पढ़ा ही होगा कि पंचायती राज व्यवस्था लाने से स्थानीय सरकार उसका संबंध है, स्थानीय सरकार से। ठीक है, तो पॉलिटिकल अकाउंटेबिलिटी यानी राजनीतिक जवाबदेहिता तो होगा नहीं, क्योंकि ये बड़ा ही व्यापक शब्द है राजनीतिक जवाबदेही। ठीक है, सिर्फ पंचायती राज व्यवस्था से कैसे हो सकता है, इसका मूल उद्देश्य कैसे हो सकता है ये। ठीक है, तो जैसे ही दूसरा नहीं होगा तो आपके ये तीन ऑप्शन यहाँ से एलिमिनेट हो जाएंगे। ठीक है, और आपका आंसर आ जाएगा सी, यानी पहला और तीसरा सही है। ठीक है, यानी चौथा भी वित्तीय संग्रहण भी नहीं होगा। ठीक है, धन एकत्र करना तो पंचायती राज व्यवस्था से संबंध है नहीं इसका। तो क्या क्या है, विकास में जन भागीदारी है और लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण, ये दो उद्देश्य पूरे होते हैं उससे। तो पंचायती राज व्यवस्था से विकास में जन भागीदारी और लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का मतलब होता है कि लोकतंत्र में देखिए दो प्रकार के तंत्र होते हैं, आपने पढ़ा होगा, एक राजतंत्र होता है और एक लोकतंत्र होता है। तो राजतंत्र में क्या होता है कि जो शक्ति होती है वो सब राजा के पास होती है, और राजतंत्र तभी मजबूत होता है जब सारी शक्ति केंद्र की तरफ, जितनी ज़्यादा शक्ति रहेगी उतना ही राजतंत्र मजबूत हो, होता है। लोकतंत्र तब मजबूत होता है जब शक्ति केंद्र के पास से दूर हटती हुई हो, मतलब बटी हुई हो शक्तियाँ, ऐसा ना हो कि सिर्फ केंद्र के पास ही सारी शक्ति हो। ठीक है, तो लोकतंत्र तब मजबूत होता है जब शक्ति, शक्ति का विकेंद्रीकरण होता है, यानी लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण। ठीक है, ठीक है, तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और आपको बताना है सही कौन से हैं। तो दो कथन दिए गए हैं। किसी भी व्यक्ति के लिए पंचायत का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम निर्धारित आयु 25 वर्ष है। दूसरा है, पंचायत के समय पूर्व भंग होने के पश्चात पुनर्गठित पंचायत केवल अवशिष्ट समय के लिए ही जारी रहती है। अवशिष्ट यानी शेष जो बचा हुआ समय है उसके लिए। ठीक है, तो कौन कौन से सही है? देखिए पहला स्टेटमेंट है कि किसी भी व्यक्ति के लिए पंचायत का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम निर्धारित आयु 25 वर्ष हो, 25 वर्ष है, जो कि गलत है। कितनी होती है? 21 वर्ष होती है। ठीक है, दूसरा वाला सही है कि पंचायत अगर समय से पूर्व भंग हो जाती है तो उसके पश्चात जो पुनर्गठित पंचायत बनती है वो केवल बचे हुए समय के लिए ही बनती है। ठीक है, ये बात सही है, दूसरा करेक्ट है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन इसका जो होगा बी वाला जो है वो करेक्ट है।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारत में रहने वाला ब्रिटिश नागरिक दावा नहीं कर सकता। ठीक है, कुछ अधिकार दिए गए हैं जो सिर्फ भारतीयों के पास हैं और कुछ हैं जो विदेशियों को भी प्राप्त हैं, तो उसी से संबंधित पूछा गया है। तो ये मूल अधिकार वाला जो चैप्टर है बहुत इंपॉर्टेंट है, वहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है। तो भारत में रहने वाला ब्रिटिश नागरिक दावा नहीं कर सकता, किस पर नहीं कर सकता? व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता के अधिकार का, विधि के समक्ष समता के अधिकार का, जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की सुरक्षा के अधिकार का, या फिर धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार का। ठीक है, तो ये क्वेश्चन बड़े ही कॉमन सेंस सेंस का है, इसको सॉल्व किया जा सकता है। अगर नहीं भी आंसर पता है तो भी सॉल्व किया जा सकता है। ठीक है, देखिए विधि के समक्ष समता के अधिकार का तो होगा ही। ठीक है, तो ये वाला तो गलत हो जाएगा। यहाँ लिखा है कि ब्रिटिश नागरिक दावा नहीं कर सकता। ठीक है, अगर अन्याय हुआ तो न्याय तो सबके लिए समान रहेगा। जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की सुरक्षा के अधिकार का भी नहीं होगा। ठीक है, क्योंकि ये भी सबको प्राप्त है। धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार का भी सभी को प्राप्त है। यहाँ पे लिखा है इसका करेक्ट आंसर होगा व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता के अधिकार का। ठीक है, तो ये जो है अधिकार ये सिर्फ भारतीयों को प्राप्त है, विदेशियों को नहीं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारत के संविधान का कौन सा भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद अपने पसंद के व्यक्ति से विवाह करने के किसी व्यक्ति के अधिकार को संरक्षण देता है? ठीक है, यानी आप, आप अपने पसंद के व्यक्ति से विवाह कर सकते हैं और उसका संरक्षण कौन सा अनुच्छेद देता है? तो इसका करेक्ट आंसर है बी, आर्टिकल 21। ठीक है, जीवन की स्वतंत्रता का अधिकार, जीवन जीने का अधिकार जो है वो आर्टिकल 21 से संबंधित है उसका। तो उसी के अंतर्गत अपने पसंद के व्यक्ति से विवाह करने के किसी व्यक्ति के अधिकार को संरक्षण भी प्रदान करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। परिसीमन आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए और बताना है कौन से सही है। परिसीमन आयोग के आदेशों को किसी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। ठीक है, तो ये बात सही है, परिसीमन आयोग के जो आदेशों को किसी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। परिसीमन आयोग के आदेश जब लोकसभा अथवा राज्यसभा के सम्मुख रखे जाते हैं तब उन आदेशों में कोई संशोधन नहीं किया जा सकता, ये बात भी सही है। ठीक है, तो दोनों ही करेक्ट हैं और सी इसका आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं, बताना है कौन से सही हैं। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने के लिए उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की रीति के समान है। ठीक है, हटाने के लिए रीति यानी वही तरीका अपनाया जाता है जो कि मतलब सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के न्यायाधीश को हटाने के लिए एक जैसा तरीका अपनाया जाता है। तो ये बात सही है कि नहीं सही है?
ठीक है, तो ये बात तो सही है। दूसरा है, उच्च न्यायालय का कोई स्थायी न्यायाधीश अपने पद से सेवानिवृत्ति के पश्चात भारत में किसी भी न्यायालय या किसी प्राधिकारी के समक्ष अभिवचन नहीं कर सकता। तो इस स्टेट का मतलब यह हुआ कि कोई भी हाईकोर्ट का जो कोई स्थायी न्यायाधीश है वो रिटायर होने के बाद भारत के किसी भी न्यायालय या किसी प्राधिकारी के समक्ष अभिवचन यानी वकालत नहीं कर सकता। तो ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि वो उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय में कर सकता है, उसके अलावा और कहीं नहीं कर सकता। ठीक है, यहाँ पे लिखा भारत में किसी भी न्यायालय, ठीक है, तो उच्च न्यायालय में कर सकता है और उच्चतम न्यायालय में कर सकता है। तो दूसरा वाला गलत हो जाएगा, पहला सही है, केवल सिक्स का ए होगा। अगला है, निम्नलिखित में से किस एक अधिकार को डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा संविधान की आत्मा कहा गया? बहुत आसान क्वेश्चन है। तो धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, संपत्ति का अधिकार या समानता का अधिकार या फिर संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो इसका करेक्ट आंसर होगा डी, संवैधानिक उपचार का अधिकार, आर्टिकल 32। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, केंद्र और राज्य के बीच होने वाले विवादों का निर्णय करने की भारत के उच्चतम न्यायालय की शक्ति आती है, किसके अंतर्गत आती है? परामर्शी अधिकारिता, अपीली अधिकारिता, मूल अधिकारिता या संवैधानिक संवैधानिक अधिकारिता के अंतर्गत। तो इसका करेक्ट आंसर है सी, इसकी मूल किसकी? उच्चतम न्यायालय की। तो केंद्र और राज्यों के बीच अगर विवाद हो जाता है तो उच्चतम न्यायालय उसका निर्णय करता है और वो उसकी मूल अधिकारिता है, किसकी? उच्चतम न्यायालय की। ठीक है, तो चाहे केंद्र और राज्यों के बीच में हो जाए या कुछ राज्यों के बीच में आपस में हो जाए, ठीक है, तो उसके लिए है। आगे बढ़ते हैं, अंडमान व निकोबार द्वीप पर निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में से किस एक का क्षेत्राधिकार है? आंध्र प्रदेश, कोलकाता, चेन्नई या फिर उड़ीसा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा बी, कोलकाता उच्च न्यायालय। तो जो कोलकाता हाई कोर्ट है उसी के अंतर्गत अंडमान निकोबार द्वीप भी आता है। ठीक है, इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है आज का, भारत में संसदीय प्रणाली की सरकार है क्योंकि लोकसभा जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होती है, संसद संविधान का संशोधन कर सकती है, राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता या फिर मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। देखो, देखने से तो लगता है कि ये सारी बातें सही हैं, लेकिन यहाँ पूछा गया है कि भारत में संसदीय प्रणाली की सरकार है, उसके संदर्भ में आपको बताना है। ठीक है, तो भारत में संसदीय प्रणाली की सरकार है क्योंकि मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। ठीक है, यही इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, तो ये थे आज के दस क्वेश्चन। कैसे रहे हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।